हेलो दोस्तों, welcome to the Kanika's food recipe. आज हम बनाएंगे मूंगफली की बर्फी, जो कि सर्दियों के दिनों में बहुत ही चाव से खाई जाती है। तो आज इस बर्फी को हम घर पर बनाएंगे। ये बर्फी जितनी खाने में टेस्टी लगती है उतनी सेहत के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है। तो चलिए प्यारी सी मीठी सी सर्दियों में हर घर में खाई जाने वाली गुड़ और मूंगफली की बर्फी बनाना शुरू करते हैं। तो गुड़ और मूंगफली की बर्फी बनाने के लिए यहाँ सबसे पहले लेंगे मूंगफली। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी मूंगफली का इस्तेमाल किया है। ज़रूरत के अनुसार आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इन मूंगफलियों को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जब तक इस पे ब्लैक ब्लैक से स्पॉट नहीं दिखने लग जाए तब तक इसे चलाते रहेंगे। दो तीन मिनट में आसानी से रोस्ट हो जाती है। तो आप देख सकते हैं इस पे ब्लैक ब्लैक से स्पॉट दिखने लगे हैं। तो ये हमारी मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो चुकी है और इसका छिलका भी हटने लग गया है। तो देखिए मैं आपको छिलका हटाकर दिखाती हूँ। आसानी से इसका छिलका हट गया है। तो चलिए इन मूंगफली को कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। तो जब ये मूंगफली ठंडी हो जाए तो इनका छिलका हटा ले। ठंडी होने पर और भी आसानी से इसका छिलका हट जाता है। तो देखिए मैंने सारी मूंगफलियों का छिलका हटा लिया है। या फिर सूती कपड़े में लपेट कर इसे अच्छे से रब करोगे तो भी ये मूंगफली के छिलके हट जाएंगे। अब ग्राइंडर जार में इन मूंगफली को डाल दे और इसे बारीक बारीक इसका पाउडर बनाना है। तो देखिए थोड़ा दरदरा सा इसका पाउडर बना ले और मिक्सी को रोक रोक कर चलाए। एक साथ आपको मिक्सी को नहीं चलाना है, नहीं तो इसका ऑयल रिलीज हो जाएगा और ये पाउडर फॉर्म में नहीं आ पाएगा। तो इस तरीके का आपको यहाँ पर पाउडर बना के तैयार करना है। अब फिर से ले लेंगे एक कढ़ाई और जितनी हमने मूंगफली ली थी उतनी ही एक कटोरी यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल करना है। गुड़ को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। अगर इस तरीके से आप गुड़ और मूंगफली की बर्फी बनाओगे तो मार्केट वाली गुड़ और मूंगफली की बर्फी लाना तो भूल ही जाएंगे। और इस तरीके से ढेरों सारी गुड़ और मूंगफली की बर्फी कम बजट में भी बन जाएगी। ये देखिए कढ़ाई में भी गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इस गुड़ की हमें चाशनी वगैरह नहीं बनानी। ये गुड़ थोड़ा थोड़ा चिपचिपा हो जाए जब तक इसमें उबाल आने देंगे। बस इसको इतना ही पकाना है, क्योंकि हम ये बर्फी बहुत ही सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली बर्फी बनाने वाले हैं। इसे हार्ड नहीं बनाना। जैसे हम मूंगफली की चिक्की वगैरह बनाते हैं उस तरीके की ये बर्फी नहीं बनेगी। एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार होगी और दांतों के भी बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। और गुड़ को चेक कर लेंगे, गुड़ हल्का हल्का चिपचिपा हो गया है। अब जो मूंगफली का पाउडर बनाकर रखा था वो सारा मूंगफली का पाउडर इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। इसमें पानी वगैरह नहीं डालना है। अब डाल देंगे इसमें आधा कटोरी दूध। दूध से ये बर्फी और भी ज्यादा सॉफ्ट बनेगी और इसका टेस्ट भी बहुत ही उभर कर आएगा। एकदम मार्केट स्टाइल में ये बर्फी बनकर तैयार होगी।
जब ये दूध अच्छे से मिक्स हो जाए, जिसमें दो टेबलस्पून इसमें घी डाल देंगे। घी डालने से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और दूसरी बात ये कि इसके ऊपर बहुत ही अच्छी शाइनिंग आएगी। अब इसे जब तक चलाते रहिए जब तक ये मिश्रण गाढ़ा नहीं हो जाए। और ध्यान रहिए ये सारी प्रोसेस हमें गैस की लो फ्लेम पर ही करना है, फ्लेम हाई नहीं रखे, नहीं तो गुड़ जल जाएगा। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी भी चेंज हो गई है। तो हम इसे एक ट्रे में डाल देंगे या फिर एक थाली में इसे फैला देंगे। तो मैंने यहाँ पर थाली पे पहले से घी लगा कर तैयार रखा था और सारे मिश्रण को इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो दोस्तों देखिए मुझे तो कैमरा भी सेट करना होता है, फिर भी मैं आपको बहुत ही जल्दी से ये प्रोसेस करके बता रही हूँ। तो सारा मिश्रण इसके अंदर डाल देंगे और एक थाली में इसे अच्छे से फैला देंगे। तो आप देख सकते हो दोस्तों इसके ऊपर कितनी अच्छी शाइनिंग आई है। अब इसके ऊपर थोड़ी सी बादाम की कतरन डालेंगे। इसके साथ ही इसके ऊपर पिस्ता भी ऐड कर देंगे। या फिर आपके पास ये चीज़ें अवेलेबल नहीं है तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। ऐसे भी खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए ये थोड़ा थोड़ा सा सेट हो गया है, तो पहले ही इसके ऊपर थोड़ा सा कट लगा लेंगे ताकि जब ये सेट होए तो ये आसानी से टूट जाए। तो मैंने यहाँ पर इसे चौकोर पीसेज में कट किया है। आप चाहे तो जैसे काजू की कतली होती है उस शेप में भी इसे कट कर सकते हैं। जब इसके ऊपर कट लगा देंगे तो इसे आधा घंटे तक सेट होने के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे। बाद में हम इसकी पीसेस निकालेंगे। तो मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था, आधे घंटे बाद में इसे देखेंगे तो देख सकते हैं आप, मैं इसकी पीस निकाल के बता रही हूँ। तो देखिए दोस्तों कितनी प्यारी बर्फी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे ऐसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए ओके बाय।